हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए NCF 2005 यानी कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा लेके आया हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा का अनुवाद संविधान की आठवीं अनुसूची में दिया गया है और लगभग इसका अनुवाद सभी भाषाओं में किया गया है। एनसीईआरटी कार्यकारिणी ने 14 एवं 19 जुलाई 2004 की बैठकों में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या को संशोधित करने का निर्णय लिया। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या दस्तावेज का आरंभ रविंद्रनाथ टैगोर के निबंध सभ्यता और प्रगति के एक उद्धरण से होता है। अब हम देखेंगे पाठ्यचर्या निर्माण के निर्देशक, मतलब इसमें क्या-क्या दिया हुआ है, NCF 2005 में क्या-क्या है। ज्ञान को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ना, पढ़ाई जो है वो रटंत प्रणाली से मुक्त हो ये सुनिश्चित करना, पाठ्यचर्या का इस तरह संवर्धन करना कि बच्चों को चहुमुखी विकास के अवसर उपलब्ध हों, परीक्षा को अधिक लचीला बनाना और कक्षा को गतिविधियों से जोड़ना, एक ऐसी अधिभावी पहचान का विकास करना जिसमें प्रजातांत्रिक राज्य व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रीय चिंताएं समाहित हों, सामाजिक सांस्कृतिक यथार्थ पर विवेचना परिप्रेक्ष्य को विकसित करने वाली प्रक्रियाओं को पाठ्यचर्या में स्थान देने की आवश्यकता है। विद्यार्थियों के लिए जितना ध्यान वस्तु पर, विषय वस्तु पर देना चाहिए, उतना ही छात्रों की सहभागिता, क्षेत्र अवलोकन, अन्वेषण, विश्लेषणात्मक विचार विमर्श आदि पर महत्वपूर्ण है। ज्ञान निर्माण में विद्यार्थियों की सहभागिता, रचनात्मकता, बच्चों की सोच, जिज्ञासा और प्रश्नों के लिए पर्याप्त स्थान के लिए बल दिया गया। शिक्षा की राष्ट्रीय व्यवस्था को बहुलवादी समाज में मजबूती प्रदान करना। संविधान में उल्लिखित मूल्य जैसे सामाजिक न्याय, समता, धर्मनिरपेक्षता आदि पर आधारित पाठ्यचर्या का अभ्यास करना। पाठ्यक्रम में सुधार करने के दिशा निर्देश। NCF के अनुसार कुछ विषयों में सुधार दिशा निर्देश दिए गए हैं जो कि इस प्रकार हैं। भाषा विषय के संबंध में भाषाई कौशलों जैसे सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना आदि पर बल दिया गया। कक्षाओं के पूरे दौर में पढ़ने पर जोर देना जरूरी है, जिससे प्रत्येक बच्चे को स्कूली शिक्षा का ठोस आधार मिल सके।
तीसरी भाषा फॉर्मूला, त्रिभाषा फॉर्मूला, पहला घरेलू भाषा, दूसरा मातृभाषी भाषा और तीसरा द्वितीय भाषा पर बल दिया गया। भारतीय समाज की बहुभाषात्मक प्रकृति को स्कूली जीवन की समृद्धि के लिए संसाधन के रूप में देखा जाना चाहिए। दूसरा है विज्ञान के विषय के संबंध में। विज्ञान की भाषा प्रक्रिया एवं विषय वस्तु विद्यार्थी की उम्र और उसकी ज्ञान की सीमा के अनुकूल होने चाहिए। सभी प्रकार की परियोजनाओं के माध्यम से निकलने वाली सूचनाओं और समझ के आधार पर भारतीय पर्यावरण को लेकर एक सर्वसुलभ और पारदर्शी डेटाबेस तैयार करना चाहिए, जो कि अत्यंत उपयोगी और शैक्षणिक संसाधन साबित होगा। विज्ञान की शिक्षा में इस प्रकार का परिवर्तन एवं सुधार करना चाहिए कि वह प्रत्येक बालक को अपने प्रतिदिन के कार्यों को व अनुभवों को जांचने व परखने और उनका विश्लेषण करने में सक्षम बनाए। तीसरा है गणित विषय के संबंध में। गणित शिक्षण का मुख्य लक्ष्य औपचारिक एवं यांत्रिक प्रक्रियाओं का ज्ञान प्रदान करना न होकर गणितीय होना चाहिए। गणित की शिक्षण से बच्चों की तार्किक सोचने की, अमूर्त निर्माण व दृष्टिकरण की क्षमता का विकास होना चाहिए। गणित का दायरा विस्तृत करने व इससे दूसरे विषयों से जोड़ने पर बल दिया जाना चाहिए। तीसरा है सामाजिक विज्ञान के संबंध में। सामाजिक शिक्षा द्वारा बच्चों में सामाजिक अवधारणा को विकसित करना है, जिसके कारण उनका चिंतन स्वतंत्र और आलोचनात्मक रूप से विकसित हो जाएगा। नागरिक शास्त्र को राजनीतिक शास्त्र में चेंज कर दिया जाए। मुख्य राष्ट्रीय चिंताओं जैसे मानवाधिकार, लैंगिक न्याय, अल्पसंख्यकों के हाशिए पर धकेल दिए गए समूह के प्रति संवेदनशीलता, इनको विकसित किए जाने के लिए अनुशासनात्मक दृष्टिकोण अपनाए जाने की ज़रूरत है। NCF के अनुसार कक्षा कक्ष में पाठ्य सामग्री क्रियाएं कैसे होनी चाहिए? NCF ने परिचर्चा व समूह चर्चा पर जोर दिया, साथ ही नाटक, प्रस्तुतिकरण, वाचन और गायन पर भी बल दिया। इसने पोस्टर चित्र और स्वयं आरेख बनाने पर भी बल दिया, साथ ही सामूहिक गतिविधियों पर बल दिया। NCF अपने उत्पादकीय गतिविधियों जैसे सांस्कृतिक व साहित्यिक गतिविधियों पर भी बल दिया। NCF के द्वारा खेल कूद, एनसीसी, एनएसएस जैसी गतिविधियों पर भी बल दिया गया। NCF ने भ्रमण और क्लब गठन जैसी गतिविधियों पर प्रकाश डाला।
NCF के अनुसार आकलन में लचीलापन कैसे लाया जाए? NCF के अनुसार परीक्षा हॉल में कागज कलम से ली गई परीक्षा के अलावा मूल्यांकन के बहुविधि रूप होने चाहिए। मौखिक परीक्षा और सामूहिक कार्य मूल्यांकन को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। खुली पुस्तक परीक्षा और लचीली समय सीमा से रहित परीक्षा को देश भर में प्रायोगिक तौर पर लागू करने पर बल देना चाहिए। परंपरागत परीक्षा पद्धति को भी बेहतर तरीके से प्रश्न पत्र तैयार करके और विद्यार्थियों को वांछनीय जानकारी जैसे त्रिकोणमिति आकृतियाँ, नक्शे, इतिहास की तिथियाँ, सूत्र आदि देकर इस दिशा में मोड़ा जा सकता है। परीक्षा प्रणाली को अधिक मुक्त, लचीला और रचनात्मक व सरल बनाना। स्कूल के अंत की बोर्ड की परीक्षा और स्पर्धात्मक प्रवेश परीक्षाओं को अलग करने पर बल देना। ये सभी के सभी NCF के अनुसार आकलन में फ्लेक्सिबिलिटी के उदाहरण हैं। आशा है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।